स्वागत है दोस्तों आप सभी को फिर से एक नए वीडियो में। तो आप सभी का डिमांड को देखते हुए मैं आप लोग के लिए लेकर आ गया हूँ SQL वाला क्वेश्चन। बहुत लोग कमेंट कर रहे थे, मैसेज कर रहे थे, कॉल तक कर रहे थे, कॉल बिल्कुल नहीं कर रहा है, ठीक है। बहुत लोग मैसेज कर रहे थे सर SQL वाला समझ ही में नहीं आ रहा है, ठीक है। तो मैं आप लोग के लिए डिमांड, आप लोग का डिमांड देखते हुए मैं आप लोग के लिए SQL वाला क्वेश्चन लेकर आ गया हूँ, ठीक है। इसमें हम लोग टोटल तीन को क्वेश्चन देखेंगे फुल कॉन्सेप्ट के साथ, आप लोग को पूरा क्लियर हो जाएगा। गाइस आज का वीडियो आप लोग पूरा देख लिए ना तो पांच नंबर आप लोग को फिक्स, क्योंकि पांच नंबर का क्वेश्चन रहता है हर एक साल रहता है, ठीक है। मतलब कि जैसे आप लोग सी प्लस प्लस में कीवर्ड क्या होता है, रिजर्व वर्ड होता है ना, उसी तरह ये हमारा क्या है कि SQL जो है ना वो एग्जाम में रिजर्व है, पहले से क्या है प्री डिफाइंड है, पहले से डाला हुआ है, समझ लीजिए ये छप चुका है, ठीक है। तो SQL वाला कॉन्सेप्ट आप लोग को क्लियर होना चाहिए। SQL आप लोग को हंड्रेड परसेंट बनाना है। आप लोग को मालूम है कि पांच नंबर क्वेश्चन को कैसे हम लोग करेंगे, आप लोग पिछला वीडियो में हम बता चुके हैं कि कौन कौन क्वेश्चन आप लोग को पढ़ना है पांच नंबर के लिए, ठीक है, क्योंकि चार ही क्वेश्चन आप लोग को बनाना है। तो देखिए आज का वीडियो जो होने वाला है बहुत ही कमाल का होने वाला है, क्योंकि आज हम लोग SQL का फुल कॉन्सेप्ट पूरा ऑपरेशन करने वाले हैं और आप लोग पांच नंबर आज आप लोग का फिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो क्या करना है, जम करके वीडियो को शेयर करना हर एक दोस्तों को और वीडियो को लाइक करना है, क्योंकि आप लोग क्या करते हैं ना, पढ़ाई करते हैं बट आप लोग वीडियो को लाइक ही करना भूल जाते हैं, तो मैं थोड़ा सा डीमोटिवेट हो जाता हूँ, ठीक है। तो वीडियो वीडियो में जितना व्यूज और जितना लाइक आएगा ना उतना मेरे मोटिवेशन आएगा, ठीक है। तो इतना मैं आप लोग अच्छे तरीके से मैं पढ़ाऊंगा। इसके लिए क्या करना होगा, थोड़ा सा लाइक करना होगा और आप लोग को कमेंट करना होगा एक प्यारा सा, ठीक है। तो देखिए आज का क्वेश्चन हम लोग देखेंगे SQL वाला। तो देखिए तीन क्वेश्चन हम यहाँ पे देखेंगे, ठीक है। तीन क्वेश्चन में पूरा आप लोगों को कॉन्सेप्ट हो जाएगा क्लियर, टेंशन नहीं लेना है। इसी से आप लोगों को क्वेश्चन भी रह सकता है, ये गारंटी नहीं है, ठीक है। देखिए ये क्वेश्चन जो है SQL वाला, इसका टेबल क्या है, एम्प्लॉय है। एम्प्लॉय का टेबल आप लोग को यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। आप लोग को आंसर किससे बनाना है, ये हमारा पूरा क्या क्वेश्चन है। इसी तरह आप लोग को क्वेश्चन दे देगा इतना लंबा चौड़ा, बट आप लोग को घबराना नहीं है, आप लोग को आंसर सिर्फ दो लाइन में आएगा, ठीक है। तो आंसर आप लोग को लाने के लिए इसको देखना होगा, ये हमारा क्या है, क्वेश्चन है, ठीक है। इससे हम लोग को आंसर लाना है, वो कैसे आएगा मैं आप लोग को बताऊंगा। देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, to show all information of हाँ टेबल एम्प्लॉय। तो इसका आंसर देखते हैं। पहला क्या क्या बोल रहा है, टू शो बोल रहा है। टू शो का मतलब क्या होता है, टू शो रहे, टू डिस्प्ले रहे, चाहे कुछ भी रहे, मतलब to show, to display, to list, इस तरह रहे आप लोग को। तो क्या करना है, वहां पे सिलेक्ट लगाना है। क्या लगाना है, सिलेक्ट लगाना है। अगर टू शो यहाँ पे है, ठीक है, तो हम लोग यहाँ पे सिलेक्ट लगा दिया। अगर टू डिस्प्ले रहता तो भी हम लोग फर्स्ट में क्या करते हैं, आंसर में सेलेक्ट लगाते हैं, ठीक है। अगर आप लोग को टू लिस्ट रहेगा फिर भी आप लोग क्या करेंगे, सेलेक्ट को ही लगाएंगे। उसके बाद क्या है, पहले हम लोग सेलेक्ट लिख लिए, उस इतना को इतना के बदले हम लोग सिलेक्ट लिखे, ठीक है। उसके बाद क्या है, ऑल इंफॉर्मेशन, ऑल इंफॉर्मेशन रहेगा आप लोग को। अगर ऑल इंफॉर्मेशन रहेगा, ऑल काउंट रहेगा, तो आप लोग को क्या करना होगा, स्टार लगाना होगा, ठीक है। उसके बाद देखिए ऑफ द टेबल एम्प्लॉय है, मतलब कि ऑफ द है, मतलब कि आप लोग को आंसर में ऑफ द कभी नहीं लिखाता है। ऑफ द हो गया, एंड हो गया, ऑफ, मतलब इसे आप लोग को आंसर में नहीं लिखना है। इसके बदले क्या होता है, फ्रॉम होता है। क्या होता है, फ्रॉम होता है। और टेबल जो है आप लोग को टेबल नहीं लिखना, आप लोग को टेबल का जो नाम है ना उसको लिखना है एम्प्लॉय। तो आप लोग को आंसर क्या हो जाएगा, देखिए आप लोग का आंसर हो जाएगा क्या, सेलेक्ट स्टार फ्रॉम एम्प्लॉय। ये हमारा क्या होगा, पहला आंसर। इतना आप लोग एक वो सही करते हैं एक नंबर मिलेगा। पहला हम लोग क्या किए हैं, सही कर लिए, एक नंबर मिल चुका है, ठीक है। उसके बाद दूसरा नंबर क्वेश्चन देखिए, दूसरा नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, to show all information of table employee whose salary less than equal to कितना है, चालीस हजार है ना, चालीस हजार दिया हुआ है, ठीक है। तो आप लोग को टू शो बोल रहा है, टू शो के मतलब तो जानते हैं कि क्या होगा, सिलेक्ट लगेगा। देखिए यहाँ पे टू शो के मतलब क्या लगाए हम, सिलेक्ट लगाए। उसके बाद देखिए ऑल इंफॉर्मेशन है, मतलब कि ऑल इंफॉर्मेशन का मतलब क्या होता है, स्टार होता है। तो हम लोग क्या लगाएंगे यहाँ पे, स्टार लगाएंगे, ठीक है। उसके बाद क्या है, ऑफ द एम्प्लॉय, क्या है, ऑफ द एम्प्लॉय है, मतलब कि ऑफ रहे, इज रहे, एंड रहे, कुछ भी रहेगा आप लोग को, मतलब कि आप लोग को जो जोड़ेगा, शब्द को जो जोड़ेगा उसके बदले हम लोग क्या लगाते हैं, फ्रॉम लगाते हैं, मतलब कि यहाँ पर भी फ्रॉम है, फ्रॉम लगाते हैं, ठीक है। उसके बाद जो टेबल का नाम है उसको लिखना होगा क्या है, एम्प्लॉय। तो हम यहाँ पे क्या लिख दिए, एम्प्लॉय लिखे, ठीक है। उसके बाद हुज सैलरी लिखा हुआ है, मतलब कि आप लोग को मालूम है, चैप्टर जब पढ़ा है तो आप लोग को मालूम है कि हम लोग क्या करेंगे, जस्ट एक और लाइन लिखेंगे किसमें, वेयर में, ठीक है। तो वेयर में सैलरी इक्वल टू जैसे आप लोग को है उसी को यहाँ पे चिपका देंगे, ठीक है। जैसे लिखा हुआ है कुछ भी रहेगा आप लोग यहाँ पे चिपका देना, किसमें, वेयर में। तो ये भी हम लोग क्वेश्चन कर चुके हैं, तो आप लोग को एक नंबर और मिल चुका है, मतलब टोटल हम लोग दो नंबर कंप्लीट कर चुके हैं। पहला में क्या था, टू सो था, मतलब कि टू सो के लिए हम लोग सेट लिखे। उसके बाद ऑल इन्फॉर्मेशन है, ऑल इन्फॉर्मेशन के हम लोग क्या लिखे, स्टार लिखे, ठीक है। उसके बाद ऑफ द टेबल एम्प्लॉय है, ऑफ द का मतलब क्या होता है आप लोग को मालूम है, फ्रॉम होता है, और एम्प्लॉय है तो हम लोग एम्प्लॉय लिख दिए, ठीक है। एक और जरूरी बात कि हम लोग जब आंसर को लास्ट करेंगे, इसमें कोई कंडीशन नहीं था, इसीलिए हम लोग यहाँ पे वेयर नहीं लगाए, ठीक है। वेयर इक्वल टू यहाँ पे कुछ नहीं लिखे। अगर यहाँ पे कंडीशन रहता, देखिए यहाँ पे क्या है, कंडीशन है हुज सैलरी है कि नहीं, यहाँ पे कंडीशन दिया हुआ है, इसलिए हम लोग एक और लाइन यहाँ पे आंसर लाए, ठीक है। बट यहाँ पे इसका कंडीशन नहीं है, इसीलिए हम लोग को एक लाइन में ही आंसर हो गया। तो जब हम लोग का आंसर लास्ट हो जाता है तो हम लोग क्या लगाते हैं, सेमी कॉलन। इसको आप लोग को नहीं भूलना है। अगर आप लोग सेमी कॉलन को भूल जाते हैं तो एक नंबर भूल जाइए, आधा नंबर भी नहीं मिलेगा, ठीक है। उसके बाद दूसरा नंबर क्वेश्चन क्या था, to show all information of table employee whose salary less than equal to चालीस हजार, मतलब कि फोर्टीन थाउजेंड। तो देखिए आप लोगों को टू शो के मतलब क्या होता है, डिस्प्ले होता है, ऑल इन्फॉर्मेशन के मतलब क्या होता है, गुना होता है, मतलब कि ये स्टार होता है, ऑफ द टेबल मतलब ऑफ द एंड इज कुछ भी रहे फ्रॉम लगेगा। उसके बाद एम्प्लॉय है तो एम्प्लॉय ही आप लोग को यहाँ पे लिखना होगा, ठीक है। उसको देखिए कंडीशन दिया हुआ है, तो कंडीशन को जस्ट हम लोग नीचे चिपकाते हैं, किसके साथ, वेयर के साथ, ठीक है। मतलब कि दो नंबर फिक्स हो चुका है। अब देखिए तीसरा नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, टू डिस्प्ले द नेम, किसको किसको डिस्प्ले करना है, सैलरी एंड एज को, जो हमारा एम्प्लॉय है उसका, ठीक है। और ये जो हम, हाँ इसका जो एरिया है साउथ है, ठीक है। तो आप लोग को लिखना क्या है, टू डिस्प्ले है मतलब कि सिलेक्ट लगेगा, क्या लगेगा, सिलेक्ट लगेगा। देखिए हम आंसर दिखा देते हैं तब आप लोगों को क्लियर होगा, ठीक है। देखिए टू डिस्प्ले द नेम था, ठीक है। तो टू डिस्प्ले के लिए हम लोग क्या लगाते हैं, सिलेक्ट लगाते हैं। नेम है तो हम लोग नेम लगा दिए, उसके बाद सैलरी है उसी तरह हम लोग कॉमा देके सैलरी लगाएंगे। एंड है, एंड के जगह में हम लोग क्या लगाते हैं, कॉमा लगाते हैं। आप लोग याद कर लीजिए, एंड अगर आप लोग को रहे तो आप लोग को क्या लगाना है, कॉमा लगाना है। उसके बाद देखिए एज है, एज को हम लोग जस्ट कॉमा के बाद आप लोग को एज लगा देना होगा। उसके बाद ऑफ है, ऑफ के मालूम आप लोग को मालूम है कि हम लोग ऑफ जहाँ रहता है वहाँ क्या लगाते हैं, फ्रॉम लगाते हैं, क्लियर। उसके बाद इंप्लॉय है तो इंप्लॉय हम लोग लगा दिए। उसके बाद देखिए कंडीशन क्या दिया है, साउथ एरिया, तो एरिया क्या लिखेंगे हम लोग, where area is equal to south. और जब हम लोग क्या लगाएंगे, जो हमारा शब्द में रहेगा उसको हम लोग इन्वर्टेड कॉमा में बंद कर देंगे, मतलब डबल क्वार्ट में बंद कर देंगे, ठीक है। और हम लोग लास्ट में क्या लगाएंगे, सेमी कॉलन लगाएंगे, हम लोग का आंसर बन जाएगा। मतलब तीन नंबर आप लोग को मिल चुका है, तीन आप लोग बना लिए, मतलब तीन नंबर, क्लियर। देखिए कुछ इसमें था नहीं, क्या बोल रहा है, to display the name salary and age. क्या कर रहा है कि इंप्लॉई का जो हमारा नेम है उसको डिस्प्ले करना है, सैलरी को और इसका एज को। और हमारा जो कंडीशन दिया हुआ है कि area is equal to south, area जो है हमारा साउथ में है, ठीक है। तो टू डिस्प्ले के लिए हम लोग सिलेक्ट लगाए, नेम उसी तरह एज इट आप लोग यहाँ पे नेम आ जाएगा। उसके बाद कॉमा सैलरी है, उसी तरह कॉमा सैलरी, और एंड के बदले हम लोग क्या लगाते हैं, कॉमा लगाते हैं, मतलब कि कॉमा। उसके बाद एज है, मतलब कि एज, ठीक है। ऑफ के जगह हम लोग क्या लगाते हैं, फ्रॉम लगाते हैं, फ्रॉम लगा दिए, ठीक है। इंप्लॉय है मतलब कि इंप्लॉय, इंप्लॉय आप लोगों को समझ में आ रहा है ना, ये हमारा क्या टेबल का नाम है। यहाँ पे student भी रह सकता है, वर्कर भी रह सकता है, कुछ भी रह सकता है, जो वहाँ पे क्वेश्चन में रहे वही यहाँ पे चिपकाना है जस्ट, क्लियर। उसके बाद जो यहाँ पे कंडीशन दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है कि साउथ एरिया, मतलब कि वेयर इक्वल टू आप लोगों को क्या लिखना होगा, where equal to area south लिखना होगा, ठीक है। मतलब where area equal to south लिखना होगा, मतलब कि आप लोगों को तीन नंबर मिल चुका है, ठीक है। उसके बाद डी नंबर क्या है कि to show name employee with age in, हाँ हाँ डिक्रीजिंग ऑर्डर, ठीक है। तो देखिए आप लोगों को क्या बोल रहा है कि to show name of employee with age in decreasing order. देखिए ऑर्डर अगर आप लोग को मिलेगा तो आप लोग को क्या लिखना है सो बताएंगे, ठीक है। पहले आप लोग एक लाइन लिख लीजिए कि, कि टू शो है मतलब कि आप लोग को सिलेक्ट रहेगा। देखिए आंसर हम दिखाते हैं, हाँ देखिए पहला लाइन टू शो है मतलब कि आप लोग को सिलेक्ट लिखना होगा, ठीक है। उसके बाद नेम है, नेम एज इट इज आप लोग को उसी तरह नेम आ जाएगा। उसके बाद ऑफ के जगह में हम लोग क्या लगाएंगे, फ्रॉम लगाएंगे, फ्रॉम लगा दिए। उसके बाद इंप्लॉय है मतलब कि आप लोग को आंसर में भी मतलब एज इट इज उसी तरह हम लोग इंप्लॉय यहाँ पे लगा देंगे। उसके बाद देखिए कंडीशन है क्या, विथ एज, हाँ एज इन डिक्रीजिंग ऑर्डर। क्या है हमारा कंडीशन, हमारा कंडीशन जो है क्या है कि डिक्रीजिंग ऑर्डर में है, मतलब कि आप लोग को आंसर में क्या लिखने, लिखने में, लिखना है कि ऑर्डर अगर आप लोग को रहे तो आप लोग को आंसर क्या लिखना है, ऑर्डर बाय, क्या लिखना है, order by age equal to D E S C. D E S C हम लोग क्यों लिखे, क्योंकि ये डिक्रीजिंग के लिए बोल रहा था, ठीक है। डिक्रीजिंग के लिए हम लोग डी ई एस सी लिखते हैं और इंक्रीजिंग के लिए हम लोग क्या लिखते हैं, ए एस सी लिखते हैं, क्लियर। ये क्लियर हो गया। तो हम लोग देखिए चार क्वेश्चन को बना लिए, ठीक है। अब देखिए चौ-, पांचवा नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, पांचवा नंबर क्वेश्चन बोल रहा है to count the number of employee to चालीस, जो हमारा दिया हुआ है ना इंप्लॉय का एज, उसी को काउंट करना है। तो काउंट अगर आप लोग को मिले, अगर आप लोग को काउंट मिले तो देखिए हम लोग यहाँ पे क्या लिखेंगे कि काउंट रहे, लिस्ट रहे तो हम लोग सिलेक्ट ही लिखेंगे, ठीक है। मतलब कि सिलेक्ट काउंट लिखना होगा। उसके बाद क्या था हमारा ऑल, हाँ उसके बाद देखिए नंबर था, ठीक है, नंबर ऑफ एम्प्लॉय था, तो नंबर ऑफ एम्प्लॉय को हम लोग जब कैलकुलेट करेंगे तो हम लोग ऑल में आएगा, ठीक है, मतलब कि स्टार लगाना होगा। उसके बाद ऑफ के बदले हम लोग क्या लगाए यहाँ पे, फ्रॉम लगाए। उसके बाद एम्प्लॉय के जगह हम लोग एम्प्लॉय ही लगाए। और जो हमारा कंडीशन दिया हुआ था हमारा क्या था, जिस तरह कंडीशन वहाँ था उसी तरह हम लोग यहाँ पे चिपका दिए, age less than equal to fourteen, ठीक है। तो ये हमारा हो गया क्या, पाँच नंबर पाँच क्वेश्चन, पाँच क्वेश्चन के साथ पाँच नंबर आप लोगों को मिल जाएगा। तो कैसे बना आप लोगों को क्लियर हुआ, बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। अगर क्लियर नहीं हुआ तो एक क्वेश्चन और चलते हैं, ठीक है। ये ये भी हमारा क्या है क्वेश्चन है, पाँच नंबर का क्वेश्चन है, ठीक है। अगर आप लोग उसमें नहीं समझे तो देखिए इसको आप लोग को अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है, क्लियर हो जाएगा। देखिए पाँच क्वेश्चन दिया हुआ है, पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, to select all information of teacher in computer department. क्या बोल रहा है कि जो टीचर है कंप्यूटर डिपार्टमेंट का है, डिपार्टमेंट इक्वल टू कंप्यूटर आप लोगों को लिखना होगा। कैसे लिखना होगा अभी बताएंगे। टू सिलेक्ट का मतलब क्या होगा, आंसर में आप लोग को सिलेक्ट ही लिखना होगा। देखिए हम यहाँ पे दिखा देते हैं, देखिए क्या है हमारा सिलेक्ट है, मतलब कि टू सिलेक्ट के लिए हम लोग क्या लिखे, सिलेक्ट लिखे, ठीक है। ऑल इन्फॉर्मेशन के हम लोग क्या लिखे, स्टार लिखे, ठीक है। उसको ऑफ के जगह में हम लोग क्या लिखे यहाँ पे, फ्रॉम लिखे, और टीचर था तो टीचर ही है, ठीक है। ये क्या है हमारा टेबल का नाम है, तो हम लोग एज इट इज यहाँ पे चिपकाएंगे, ठीक है। उसको देखिए आप लोगों को यहाँ पे क्या दिया हुआ है, यहाँ पे कंडीशन दिया हुआ है, डिपार्टमेंट क्या होगा, कंप्यूटर होगा। तो आप लोगों को लिखना क्या होगा कि where department is equal to computer, क्या लिखना होगा, where department equal to computer. तो ये, ये सब जो क्वेश्चन है ना SQL वाला, ये थोड़ा सा रिवीजन मांगता है, ठीक है। इसी तरह का हम और क्वेश्चन भेज देंगे, आप लोगों को क्या करना है कि रिवीजन करना, अपने से बनाने का कोशिश करना है। वीडियो को देखने से बिल्कुल समझ में नहीं आएगा, हम क्वेश्चन भेजेंगे अपने से बनाएंगे तो आप लोगों को पूरा क्लियर होगा, ठीक है। अगला देखिए, to list the name of female teacher in computer department, मतलब कि आप लोगों को इसमें भी क्या दिया हुआ है, कंडीशन दिया हुआ है, ठीक है। तो टू लिस्ट है मतलब कि आंसर क्या लिखना होगा, सिलेक्ट लिखना होगा, हम दिखाते हैं, ठीक है। देखिए सिलेक्ट लिखना होगा, आंसर भी हमारा क्या लिखना होगा, सिलेक्ट लिखना होगा। उसके बाद नेम है, एज इट इज हम लोग को नेम लिखना होगा, ठीक है। ऑफ के जगह में हम लोग क्या लगाएंगे, फ्रॉम लगाएंगे। और जो हमारा क्या है, हाँ, जो हमारे टेबल का नाम है वो हमारा क्या है, टीचर है। मतलब कि फीमेल जो है ना, फीमेल को भी यहाँ पे चिपकाएंगे नहीं, सिर्फ टीचर को चिपकाएंगे। फीमेल का काम अभी हम करेंगे, ठीक है, नीचे करेंगे। उसके बाद जो हमारा दिया हुआ है कंडीशन क्या हुआ है, डिपार्टमेंट जो है कंप्यूटर है, मतलब कि वेयर सेक्स इक्वल टू क्या लिखना होगा, एफ लिखना होगा, क्योंकि यहाँ पे फीमेल का बात कर रहा है, ठीक है। तो फीमेल के लिए हम लोग एफ लिखे और एंड में हम लोग क्या करेंगे, डिपार्टमेंट इक्वल टू कंप्यूटर, क्या करेंगे, डिपार्टमेंट इक्वल टू कंप्यूटर लिखेंगे, ठीक है। ये समझ में आ गया, मतलब कि दो क्वेश्चन फिर से हम लोग कर चुके हैं, ठीक है। तीसरा नंबर क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, तीसरा, to display all name of teacher with date joining in ascending order, मतलब कि ऑर्डर बाय वाला फिर से आ गया, ठीक है। तो इसी फॉर्म में जिस तरह क्वेश्चन आप लोग को दिया हुआ है ना, पांच क्वेश्चन, इसी फॉर्म में आप लोग को रहेगा। अगर आप लोग रट भी लेते हैं ना, मतलब कॉन्सेप्ट को दिमाग में रख भी लेते हैं तो आप लोग को बन जाएगा, बहुत ही ईजी क्वेश्चन होता है, ठीक है। देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है, सी नंबर की टू डिस्प्ले ऑल नेम, मतलब कि टू डिस्प्ले है मतलब सिलेक्ट आप लोग को लिखना होगा, सिलेक्ट लिख दिए, ठीक है। उसके बाद नाम है मतलब कि नाम ही आप लोग को रखना होगा। ऑफ है, देखिए ऑफ है यहाँ पे, इसको हटाते हैं, ऑफ है मतलब कि आप लोग को यहाँ पे क्या करना होगा, फ्रॉम लिखना होगा। उसके बाद टीचर है, उसके बाद टीचर ही आप लोग को क्या करना, चिपकाना है, ठीक है। उसके बाद विथ आप लोग को क्या दिया हुआ है, आप लोग को यहाँ पे कंडीशन दे दिया कि डेट ऑफ ज्वाइनिंग जो है वो असेंडिंग ऑर्डर में है, मतलब कि ऑर्डर बाय आप लोग को क्या लिखना होगा, D O J. D O J किसकी, किसके लिए लिख रहे हैं, डेट ऑफ ज्वाइनिंग के लिए लिख रहे हैं, ठीक है। तो ऑर्डर बाय क्या है, डी ओ जे और ए एस सी हम लोग किसके लिए लिख रहे हैं, असेंडिंग ऑर्डर के लिए लिख रहे हैं, और हम लोग लास्ट में सेमी कॉलन लगा रहे हैं, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा आंसर हो गया किसका, सी का, ठीक है। तो कैसे बन रहा है आप लोगों को मालूम है, टू डिस्प्ले है उसके जगह में हम लोग क्या लगा रहे हैं, सिलेक्ट ही लगा रहे हैं। उसके बाद देखिए ऑल नेम है, तो ऑल देख करके आप लोग को स्टार नहीं लगा देना है। अगर आप लोग को नेम के आगे ऑल रहे तो आप लोग को स्टार नहीं लगाना होगा, सिर्फ नेम लिखना होगा, एज इट इज आप लोग यहाँ पे नाम लिख दिया, ठीक है। उसके बाद ऑफ के जगह में हम लोग क्या लगाए, यहाँ पे ऑफ के जगह में फ्रॉम लगाए। उसके बाद जो हमारा मतलब कि जो हमारा टेबल का नाम था टीचर, वो हमारा यहाँ पे टीचर लगा दिया। जो हमारा कंडीशन दिया हुआ है कि date of joining is ascending order, तो ऑर्डर बाय हमारा क्या होगा, डी ओ जे और ए एस सी होगा। क्लियर हो गया, ये भी क्वेश्चन हम लोग का। देखिए D number two, count the number of teacher with salary equal to thirteen thousand, जो हमारा दिया हुआ है ना क्वेश्चन बहुत ही आसान है। देखिए टू काउंट है, उसके जगह में हम लोग क्या लगाएंगे, सेलेक्ट लगाएंगे। उसके बाद देखिए क्या है कि द नंबर ऑफ student, तो ब-, मतलब द नंबर ऑफ टीचर, ठीक है, द नंबर ऑफ टीचर मतलब कि आप लोग को फील हो रहा है कि बहुत सारा टीचर होगा, नंबर ऑफ टीचर बहुत सारा टीचर होगा, तो बहुत सारा के जगह में हम लोग क्या लगाएंगे, स्टार लगाएंगे, ठीक है। तो टू काउंट के लिए सेलेक्ट काउंट हो गया हमारा, उसके बाद स्टार हो गया। ऑफ के जगह में हम लोग क्या लगाए, फ्रॉम लगाए, और जो हमारा टेबल का नाम था क्या, टीचर, वो हम यहाँ पे टीचर लगा दिए। उसके बाद जो कंडीशन दिया हुआ है क्या दिया है, सैलरी, मतलब कि आप लोगों को वेयर लिख करके जस्ट इसको क्या करना है, चिपका देना है। देखिए आप लोग हमें चिपकाए होंगे, देखिए वेयर इज इक्वल टू लिख के आप लोग को यहाँ पे जस्ट चिपकाया हुआ मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए ई नंबर क्वेश्चन, देखिए डी नंबर क्वेश्चन तो देख चुके हैं कि टू डिस्प्ले द नेम, किसको किसको डिस्प्ले करना है, नेम को, डिपार्टमेंट को और सैलरी को, ठीक है। तो इसको हम लोग को क्या करना है, और देखिए यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट कि फीमेल student है, ठीक है, मतलब जेंडर वाला काम करना है। तो देखिए टू डिस्प्ले की जगह हम लोग क्या लगाएंगे, सिलेक्ट लगाएंगे। उसके बाद क्या है, नेम है तो नेम इसी तरह एज इट इज लिखेंगे, कॉमा लिखेंगे, उसी तरह डिपार्टमेंट लिखेंगे, एंड है मतलब कि कॉमा लगाएंगे, उसके बाद सैलरी लिखेंगे, उसके बाद ऑफ के जगह में यहाँ पे फ्रॉम लगाएंगे, उसके बाद यहाँ पे क्या लिखेंगे, student लिखेंगे। उसके बाद नीचे हम लोग क्या करेंगे, फीमेल student है इसीलिए हम लोग क्या लगाएंगे, वेयर इक्वल टू, देखिए आप लोग यहाँ पे मिलेगा कि वेयर, हाँ वेयर सेक्स इक्वल टू क्या होगा, एफ होगा। क्लियर। देखिए सिलेक्ट है, नेम है, डिपार्टमेंट है, सैलरी है और फ्रॉम student है। उसके बाद where sex equal to F. Clear. ये भी हम लोग क्वेश्चन देख चुके हैं, बहुत ही आसान क्वेश्चन होता है, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखते हैं, उसके बाद पूरा क्लियर हो जाएगा आप लोग को, ठीक है। ये क्वेश्चन क्या बोल रहा है, देखिए फिर से आप लोग को SQL वाला है, बट यहाँ टेबल का नाम क्या है, student. ये क्वेश्चन हम एक बार करवाएं, ठीक है, बट आप लोग को फिर से रिकैप करवाते हैं।
क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या बोल रहा है, क्या बोल रहा है, to show all information about the student of department history दे रहा है। देखिए डिपार्टमेंट जो है ना हिस्ट्री है हमारा, ठीक है। तो टू शो के जगह हम लोग सिलेक्ट लगाते हैं, आप लोगों को मालूम है। और इन्फॉर्मेशन के लिए हम लोग क्या लगाते हैं, स्टार लगाते हैं। अबाउट द student है, अबाउट द रहे, फोर रहे, आप लोग को क्या लगाना होगा, फ्रॉम लगाना होगा, मतलब कि आप लोग को टेबल का नाम क्या है, student है, आप लोग को student चिपकाना होगा, ठीक है। उसके बाद जो हमारा कंडीशन दिया हुआ है department is equal to history, मतलब कि where department is equal to history लिखना होगा। इसी फॉर्मेट में आप लोग को रहेगा, आप लोग को टेंशन नहीं लेना है। उसके बाद दूसरा number question, to list the from of female student who are the English department. Department क्या है, इंग्लिश है, और यहाँ पे फीमेल student का बात कर रहा है, ठीक है, मतलब कि जेंडर वाला काम करेंगे। टू लिस्ट के जगह हम लोग सिलेक्ट लगाएंगे, नेम है तो नेम एज it is लिखेंगे। उसके बाद ऑफ है, ऑफ के लिए हम लोग क्या लगाएंगे, फ्रॉम लगाएंगे, ठीक है। और फीमेल student की जगह हम यहाँ पे फीमेल student चिपका नहीं देंगे, सिर्फ यहाँ पे student को चिपकाएंगे जो टेबल का नाम रहेगा, ठीक है। उसके बाद जो हमारा कंडीशन दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है आप लोगों को, कंडीशन है फीमेल student का, मतलब कि सेक्स, मतलब कि आप लोगों को यहाँ पे क्या करना होगा, जेंडर बांटना होगा, सेक्स बांटना होगा, ठीक है। तो department equal to department equal to English है, where sex equal to F in department equal to English. Clear हो गया। ये भी क्वेश्चन हम थोड़ा सा फास्टली हो रहा है क्योंकि हम दो क्वेश्चन है बहुत इजी तरीके से समझा चुके हैं, ठीक है। इससे इजी आप लोगों को कोई भी टीचर नहीं समझा सकता है गाइस, ठीक है। मैं आप लोगों को अपने दोस्त, हाँ दोस्त समझ करके मैं आप लोगों को समझा रहा हूँ, ठीक है। तो आप लोगों को समझ में आ चुका होगा ये क्वेश्चन कैसे बनेगा, क्योंकि ये क्वेश्चन है वैसा ही थोड़ा, ठीक है। ऐसा कोई अच्छे तरीके से आप लोगों को समझा नहीं पाएगा जो मैं आप लोगों को अच्छे तरीके से समझा रहा हूँ, क्लियर। अगला देखिए सी नंबर क्वेश्चन to list name of all student with their date of admission, हाँ इन असेंडिंग ऑर्डर। देखिए ऑर्डर बाय वाला फिर से आ गया, ठीक है। तो आप लोगों को क्या करना होगा, आप लोग को वेयर में ऑर्डर बाय लिखना होगा, ठीक है। टू लिस्ट के लिए हम लोग क्या लगाएंगे, सिलेक्ट लगाएंगे, फिर नेम है नेम लगाएंगे। उसके बाद देखिए यहाँ क्या है, all student with their date of admission ascending order, मतलब कि आप लोगों को देखिए नाम क्या है student, मतलब कि आप लोगों को फ्रॉम student लिखना होगा क्योंकि यहाँ पे ऑफ का बात कर रहा था, ठीक है। ऑफ के लिए हम लोग फ्रॉम लगाए, student लगाए। उसके बाद यहाँ पे देखिए क्या बोल रहा है, कंडीशन डेट ऑफ एडमिशन, मतलब कि आप लोगों को क्या लिखना होगा, ऑर्डर बाय डी ओ ए, और हम लोग असेंडिंग के लिए हम लोग क्या लिखेंगे, ए एस सी लगाएंगे। ये भी हमारा आंसर हो गया। ये क्वेश्चन है ना आप लोग को नोट करने से अब होगा, ठीक है। ये क्वेश्चन को नोट आप लोग करिए तभी होगा, इसीलिए मैं आप लोग के लिए सेपरेट वीडियो ले आया हूँ, ठीक है, क्योंकि ये थोड़ा सा क्वेश्चन है माइंड लगाने वाला, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है, to insert a new row in the student table with the following data. जो डेटा दिया है ना इसी को इंसर्ट करना है, बहुत ही आसान होगा। देखिए कैसे होगा कि इंसर्ट है मतलब कि इंसर्ट ही एज इट इज आप लोगों को लिखना होगा, ठीक है। इंसर्ट रहे तो इंसर्ट ही लिखेंगे, इसमें सिलेक्ट नहीं लिखेंगे, क्लियर। उसको देखिए कि, कि किसको किसको यहाँ पे करना है कि न्यू रो को करना है, न्यू रो को करना है मतलब कि इनटू द student लिख दीजिए, ठीक है। न्यू रो जो है ना इसको आप लोग छोड़ दीजिए और student जो नाम है उसको हम लोग student लिख दीजिए और बीच में हम लोग इनटू लगा दीजिए, हर एक क्वेश्चन में इसी तरह रहेगा, ठीक है। उसके बाद आप लोगों को कहीं कुछ नहीं देखना है, जो हमारा यहाँ पे वैल्यू दिया हुआ है ना उसका नीचे क्या लिखना होगा कि वैल्यू इक्वल टू जो दिया हुआ है उसी को यहाँ पे चिपका देंगे, उसका आंसर बन जाएगा, ठीक है। इसमें कुछ नहीं किए कि आप लोग को इस तरह से आंसर अगर क्वेश्चन मिल जाए तो इंसर्ट इनटू जो हमारे टेबल का नाम रहेगा उसी को लिखिए और जस्ट नीचे जो है वैल्यू लिख करके नीचे को चिपका दीजिए, हो जाएगा। उसका देखिए E number, to count the number of student having age जो है वो हमारा बाईस है, मतलब कि आप लोगों को फिर से काउंट वाला आ गया, ठीक है। तो काउंट वाला कैसे बनेगा, देखिए काउंट वाला जब रहता है मतलब कि सिलेक्ट काउंट ही रहता है। ऑल के लिए देखिए द नंबर ऑफ है, नंबर ऑफ के लिए हम लोग क्या लगाएंगे, हम लोग को देखिए काउंट के साथ नंबर रहेगा ना, काउंट के साथ जो नंबर रहेगा उसके लिए हम लोग स्टार लगाते हैं, ठीक है। नेम के साथ जो नंबर रहेगा उस पर नहीं लगाएंगे, ठीक है, सिर्फ काउंट पर लगाएंगे। सो ऑफ के लिए हम लोग क्या लगाए, फ्रॉम लगाए, जो हमारा टेबल का नाम था student, student चिपकाए। उसके बाद जो हमारा क्या है कंडीशन दिया हुआ है कि वेयर ए और सेमी कोलन को लगाना नहीं भूलिएगा, ठीक है। तो ये हम लोग कंप्लीट पांच नंबर के लिए बना चुके हैं। बहुत ही आसान होता है अगर आप लोग समझ आएंगे। अगर आप लोग नहीं समझ में आएगा ना आप लोग को तो एग्जाम में इसको छोड़ दीजिएगा आप लोग, ठीक है, क्योंकि वैसा ही क्वेश्चन रहेगा। तो अगर आप लोग समझ लेते हैं तो बहुत ही ईजी हो जाता है, जैसे मुझे लग रहा है अभी बहुत ईजी, ठीक है। तो आप लोग को भी लगेगा, बस आप लोग को दो तीन बार इसको क्या कीजिए, थोड़ा सा आप लोग रफ कीजिए, दो तीन बार अपने से बनाइए, प्रैक्टिस कीजिए, आप लोग को पूरा कॉन्सेप्ट के साथ समझ में आ जाएगा। और अच्छे तरीके से अगर आप लोगों को समझना है तो आप लोगों को चैप्टर पढ़ना होगा SQL, ठीक है। प्लेलिस्ट बना हुआ है, आप लोग जाइए एक दो लेक्चर को देख लीजिए, ठीक है। SQL वाला पूरा कॉन्सेप्ट ही समझ में आ जाएगा। यहाँ पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं कर सकते गाइस, ठीक, क्योंकि वहाँ पे स्टेप वाइज स्टेप समझाना होता है, स्टेप वाइज स्टेप पढ़ना होता है, इसीलिए वहाँ पे अच्छे तरीके से हम समझाएं, ठीक है। यहाँ पे उतना अच्छे से समझ में नहीं आएगा, बट मैं अपने तरफ से जितना हो सके पूरा आप लोग को देने का कोशिश किया हूँ, ठीक है। बट आप कितना ऑब्जर्व किए ये आप पर डिपेंड करता है, क्लियर। मैं अपने तरफ से पूरा दिया हूँ गाइस, ठीक है, ऐसा कोई नहीं समझाएगा, मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी देता हूँ, ठीक है। तो आप मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक बाय बाय, टेक केयर।